नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जिस वीडियो पर मैं रिएक्शन देने जा रहा हूं और जिस वीडियो को मैं आप लोगों के साथ देखने जा रहा हूं वो वीडियो है रिबाहा इमरान का और इसका टाइटल है how temples in Pakistan reduced from 2000 to 20 and in India masjids increasing. तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पाकिस्तान में हिंदुओं की हालत क्या है, उनके मंदिरों की हालत क्या है, और जैसा कि खुद टॉपिक रिबाहा बता रही हैं कि 2000 मंदिर थे शायद, मुझे लग रहा है कि उन्नीस सौ सैंतालीस में जब पाकिस्तान बना था, और अब सिर्फ 20 बचे हैं। और वहीं इधर दूसरी तरफ इंडिया में मस्जिदों की संख्या बढ़ रही है। तो इस पर पाकिस्तान की जनता क्या कहती है, चलिए देखते हैं।
क्या कहते हैं सर आप?
मैं बैंकर हूँ।
अच्छा, बैंक, मैंने सुना है बैंकर के पास बहुत नॉलेज होती है।
जी, ये पूछें आप, आपने क्या पूछना है मेरे से?
सर मेरे आज के प्रोग्राम का सवाल ये है कि पाकिस्तान में 1947 के बाद, ठीक है, 2000 प्लस जो है Temples थे और आज सिर्फ 20 बचे हैं, ठीक है, और इंडिया में 2 लाख मंदिर थे और 3 से 4 लाख जो है मस्जिद, ठीक है। आप क्या कहना चाहेंगे कि ये सब कहाँ Temples चले गए?
इंडियन जो बरसगीर वाले लोग हैं ना, ये दो मुख्तलिफ नेशन थे, हिंदू और मुसलमान। ठीक हो गया। हिंदू जो थे एक्सट्रीमिस्ट थे, वो मस्जिदें डिमोलिश करने वाले थे। उनकी देखा देखी हम लोगों ने भी पाकिस्तान में बहुत सारे मंदिर डिमोलिश कर दिया। अदरवाइज़ हम लोग एज ए पाकिस्तानी नेशन हम लोग ऐसे नहीं हैं। जब बाबरी मस्जिद का सानिहा हुआ उसके ऊपर ये सबसे ज़्यादा एक्सट्रीमिस्ट आया।
सर सुनने में ये आ रहा है बाबरी मस्जिद में पहले टेम्पल था, उसे तोड़ के मस्जिद बनाई।
पर टेम्पल नहीं था, बाबरी नहीं, ये बकवास की गई थी, वहाँ पे मस्जिद ही थी और बाबर ने, शहंशाह बाबर ने वहाँ पे ऑलरेडी मस्जिद बनाई थी। वो ऐसी कोई बात नहीं, वो हिंदुओं ने एक अफसाना गढ़ा था। वो केस भी हम लोग विन किए थे उनकी कोर्ट के अंदर और हम लोग विनर हैं वहाँ के। मगर क्योंकि एक्सट्रीमिस्ट हैं, एक्सट्रीमिस्ट जो लोग हैं वो किसी भी कीमत पे।
सर वो लोग तो ये कहते हैं, मतलब जो उनकी थॉट्स है वो ये कहते हैं कि केस जो है वो हम जीते थे और हमारे पास बाबरी मस्जिद के सारे पेपर्स थे, उन्होंने टेम्पल तोड़ के जो है मस्जिद बनाई थी और हमने वो इसलिए ये इसको डिमोलिश किया था।
मिस, ये जो टोटली है ये फेक है, ये सिर्फ एक गड़ा गड़ा मीडिया का एक क्रिएशन है। मीडिया ने क्रिएट किया, लोगों ने उसे एक्सेप्ट किया और वो क्योंकि हिंदू ज़्यादा हैं तादाद में और वो बड़े एक्सट्रीमिस्ट हैं और उसका हमने खमियाजा भुगता।
सर ये बताएं कि पाकिस्तान में 2000 एक अमाउंट होती है Temples की, तो हमने।
यार चलते चलते ज़रा हिसाब करता चला जाए ना। आ, उम्र में मुझसे बड़े लग रहे हैं, लेकिन झूठ बोलने में तो खैर मुझसे कोसों आगे हैं, मीलों आगे हैं, पता नहीं। मैं बहुत कम झूठ बोलता हूँ, बहुत रेयर है कि मैं झूठ बोलूँ। और जो ये बातें कह रहे हैं ये बेसिर पैर की बातें कह रहे हैं, इनको कुछ पता नहीं है, पता है भी तो ये झूठा प्रचार कर रहे हैं। हिंदू एक्सट्रीमिस्ट है। आप एक हिंदू एक्सट्रीमिस्ट संगठन का नाम बता दीजिए जिसे यूएन ने कहा हो कि ये टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है या ये एक्सट्रीमिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है। मैं पचासियों नाम गिना सकता हूं जो पाकिस्तान के इस्लामिक संस्थाएं हैं जिनमें यूएन डेजिग्नेटेड टेररिस्ट हैं, वो चाहे मसूद अजहर हो चाहे हाफिज सईद हो, मैं नाम गिना सकता हूं।
आप एक नाम गिना दो। दूसरी बात, बाबरी मस्जिद मंदिर तोड़ के बनाई गई थी, ये कोई झूठ नहीं है, इसके सबूत हैं, वीडियोग्राफी हुई है, खुदाई हुई वहां पे, वहां पे मूर्तियां निकली हैं, वहां पे हिंदू देवी देवताओं की मूर्तियां निकली हैं, वहां पे नीचे मंदिर के अवशेष मिले। आपको इस पर भी यकीन नहीं आ रहा है, कई सारे मुसलमान ये कहते हैं कि भाई हाँ वहां पे मंदिर टूटा था, मंदिर था वहां पे। सुप्रीम कोर्ट में फैसला किया, और आज से लड़ाई नहीं चल रही थी ये, ये लड़ाई सैकड़ों साल पुरानी है, जमीन की लड़ाई थी, जाके पढ़ लीजिए, लिख लीजिए, जमीन की लड़ाई थी। और इसमें भी कोई दो राय नहीं है कि वो मंदिर को तोड़कर बाबर ने वहां पर बाबरी मस्जिद बनाई थी। ये तो इतिहास में दर्ज है, ऑन पेपर। और सुप्रीम कोर्ट तक मामला गया, lower court, high court, supreme court, तब जाकर फैसला आया है वहां पे, और उसके बाद उस जमीन पे मंदिर बन रहा है। ऐसा होता तो हर कोई भी एक भी मस्जिद हम बनने न देते। अगर आप कह रहे हो ना कि एक्सट्रीमिस्ट हैं, हिंदू ज्यादा हैं, तो एक भी मस्जिद बनने नहीं देते। और आज मस्जिदों की संख्या जो भारत में है वो किसी से छुपी नहीं है, लाखों की संख्या में है मस्जिद। तो ऐसे में तो जिस तरह पाकिस्तान में मंदिर 2000 से घट के 20 रह गए, वैसे ही हिंदुस्तान में तो फिर ऐसा ही होना चाहिए। भाई आप लोग वहां पे बहुसंख्यक हो, मेजोरिटी में हो और एक्सट्रीमिस्ट भी हो, तो अगर ऐसा हम यहां पे करते तो यहां भी मस्जिदों की संख्या गिनती में होती, लेकिन हम आपकी तरह नहीं हैं, इस बात को समझिए। और ये झूठा प्रोपेगेंडा फैलाना बंद करिए, फैक्ट्स दीजिए, फैक्ट्स। इसीलिए आप लोगों की हालत ऐसी है।
1947 के बाद हम में और उनमें तो फिर मतलब ये तो नहीं आ गए, हमने 2000 2000 Temples के टेम्पल गायब हो गए पाकिस्तान में,
मिस बताऊं क्या हम मिस वो उसकी वजह ये है ना कि हम लोग भी एक्सट्रीमिस्ट हो गए ना। हम लोगों को जब मौल, मौल, मौलवी साहिबान ने एक्सट्रीमिस्ट बनाया और हमने उसके बदले में बहुत सारे टेम्पल डिमोलिश किए। मैं अलीपुर चट्ठा से बिलोंग करता हूँ, वहाँ पे भी बहुत सारे Temples थे, ठीक हो गया, और स्टिल अभी भी एक टेम्पल है, ठीक हो गया।
सिर्फ 20 बचे हैं सर।
हाँ जी, अभी उनमें से जो एक दो Temples हैं वो हमारे पास मौजूद हैं। मैंने हिलावाला में मानोचक के साथ एक गांव है, वहाँ पे भी टेम्पल है हेलन का, ठीक हो गया। इस तरह हमारे पास हिंदुओं के Temples हैं। हमारे पास बारह दरी थी अलीपुर चट्ठा के अंदर, डिमोलिश कर दी गई हुई है, वहाँ पे लोगों ने घर बना लिए गए हैं। तो सो, सो आप ये हर तरफ एक्सट्रीमिस्ट है ना, मैं ना। अब
अगर एक्सट्रीमिस्ट है तो फिर हम में तो कोई फ़र्क ना रहा।
नहीं मिस, हम लोग एक ही है ना, बात तो ये आप भी हिंदू
हम यानी कि इंडिया पाकिस्तान का डीएनए एक है,
डीएनए क्या, अगर हम लोग, अगर आप हर चौथे बंदे का डीएनए कराएं तो वो मंगोलों से मिलेगा। इस दुनिया में हर चौथा बंदा मंगोल है। अगर आप आ, नहीं, मंगोलियन चंगेज़ खां की आल औलाद से जो तुर्किश हैं वो नस्ल है, हम लोग नस्ल नहीं है, हम लोग मिक्स ब्रीड हैं, जो भी आए हम लोग कुछ भी नहीं है।
यानी कि तुर्क है ना, तो हम मुगल बन सके, हम तो आइडेंटिटी क्राइसिस में हैं।
मैं आपकी आईडी भी कोई नहीं, मेरी भी कोई आईडी नहीं है, हम लोग बरसगीर।
आप लोगों की ही आईडी नहीं है, हमारी तो है। और आप लोग, मैं शर्तियां बताता हूं, 4 में से 4, 10 में से 10 डीएनए टेस्ट कराएंगे तो वो इंडियन का निकलेगा, हिंदुओं का निकलेगा, शर्त है ये।
आपको शायद नहीं पता तो आप डीएनए के बारे में जाके पढ़िए। और आपको आए हुए 1400 साल हुए इस्लाम को, यहां पर हम हजारों साल से हैं, तो किसका डीएनए पहले आया? <laughs> साइंटिफिक तरीके से बात कीजिए, हवा हवाई बात मत कीजिए। फैक्ट्स, फिगर्स, साइंस, इस पे बात कीजिए। ऐसे तो करते रहिए। और बात सही है, आइडेंटिटी क्राइसिस है आपको ना, आप तुर्क है ना मंगोल है। मंगोलों की कौन औलाद है इधर भाई? आप ही लोग होंगे।
वाले ये थे कि जो भी बड़ा बंदा आता था, बड़ा बंदा बड़ा बंदा आता था, वो आके यहाँ पे हम लोगों को हमारे ऊपर ऑक्यूपाइड कर लेता था। हम लोगों ने कोई जंग नहीं लड़ी, आपको पता गुलाम है और अभी गुलामी की पीक है, जिसके लिए मैं अपार्टिज्म का शिकार नहीं हूँ, मगर इमरान खान ने जो इसके लिए वो कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, मगर उसको कामयाब होने के लिए जब तक हम लोग साथ शामिल नहीं होंगे, हम लोग कभी भी नहीं कर सकते।
सत्तर साल से हम इंटरनेट गुलाम हैं।
अब इसकी एक्चुअल जो रीज़न है वो तो मुझे नहीं पता कि किस वजह से
आ, गुलाम आप होंगे और आप जंगें लड़ने की बात करते हैं। आप महाराणा प्रताप ने जंगें नहीं लड़ी, पोरस ने जंग नहीं लड़ी, क्या बात करते हो आप? <laughs> हेमू ने जंग नहीं लड़ी, साउथ के राजाओं ने जंग नहीं लड़ी, किन राजाओं ने जंग नहीं लड़ी बॉस? आप लोग जंग लड़ने के मामले में बच्चे हो, अभी बच्चे हो। चौदह साल सौ साल पुराना इतिहास है आपका, इसी में जितनी जंगें लड़ी हैं। हमारा इतिहास हजारों साल से है और बहुत बड़ी बड़ी जंगें लड़ी हैं हमने। महाभारत जैसी बड़ी जंग भी हुई थी यहाँ पे। तो आप ये मत कहो, लड़ाई हमने लड़ी है वो अलग बात है, हार जीत बाकी चीजें सब अलग हैं, लेकिन जंग लड़नी छोड़ी नहीं है। महाराणा प्रताप जंगल में रहे लेकिन जंग लड़नी नहीं छोड़ी उन्होंने, घास की रोटी खाई लेकिन जंग लड़नी नहीं छोड़ी उन्होंने। इस बात को समझिए।
कम हुए हैं। अगर इसकी कोई रीज़न भी हो सकती है, मेरे ख्याल में कोई ऐसा इशू तो नहीं हुआ कि जिसकी वजह से किसी ने गिराए हैं मंदिर या कुछ हुआ है। मेरे ख्याल में जब पार्टीशन हुई है शायद लोग वहाँ पर चले गए होंगे। मुझे एक्चुअल जो है रीज़न का आइडिया नहीं है कि इसकी क्या रीज़न है।
तो सर आपको नहीं लगता कि कहा ये जा रहा था कि मंदिर तोड़ी तोड़े जा रहे हैं, मतलब 2000 मंदिर तोड़ के सिर्फ 20 मंदिर रह गए, ये क्या मतलब माजरा हुआ?
देखें, ये फैक्ट है कि भाई किसी की जगह को नहीं छेड़ना चाहिए, किसी की इबादत गाह को जो है नहीं नहीं छेड़ना चाहिए।
हम बहुत ज़्यादा एक्सट्रीमिस्ट ही हो जाते हैं सर।
बस ये एक इशू है पाकिस्तान के साथ है और ये शुरू से ही है, इसकी वजह से हम बहुत पीछे हैं।
सर देखें, ये तो ज़्यादती वाली बात हुई ना कि हमने माइनॉरिटीज़ जो हैं पाकिस्तान में सिर्फ और सिर्फ zero point zero point one percent minority रह गई है, क्या कहेंगे?
देखें, ये इश्यूज़ जो है ना, अगर आप फैक्ट की बात करें तो दोनों कंट्रीज़ में हैं। इंडिया में भी बहुत से प्रॉब्लम्स हैं, वहाँ भी जो माइनॉरिटीज़
मस्जिदें तो इस तरह है ना, देखिए मस्जिदें तीन से चार लाख हैं, मंदिरों से भी ज़्यादा है।
बिल्कुल ऐसे ही, और पाकिस्तान में भी ये इशू है, लेकिन यहाँ पे आप ज़्यादा बात नहीं करते कर सकते इस बारे में, बहुत सेंसिटिव इशू है। और क्या कह सकते हैं, बहरहाल नहीं होना चाहिए ऐसा, किसी की इबादत गाह को नहीं छेड़ना चाहिए, किसी के मज़हब को नहीं छेड़ना चाहिए, किसी के ऊपर जो है वो पर्सनल अटैक नहीं करना चाहिए।
देखें, जो इस्लाम है वो तो ज़ाहिर बात है, पाकिस्तान इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान और इस्लाम ने हर मज़हब को जो है वो इक्वालिटी जो है वो दी है। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नजाशी वाला वाक़या आप देख लें तो नहीं नहीं, टेंपल तोड़ने की बात नहीं है, उसमें यह है कि जो उन उन माइनॉरिटीज़ को ख़ुद देखना चाहिए इस चीज़ को, अगर आप इस चीज़ को एड्रेस करिए यहाँ पर तो उनको भी इस चीज़ को देखना चाहिए, उनको कोई ऐसी मूवमेंट जो है वो लेकर आनी चाहिए असम्बली के अंदर या ओवरऑल सोशल मीडिया।
तो इसलिए टेंपल तोड़ देना चाहिए? एहतजाज करना चाहिए मिलके।
एहतजाज तो किसी चीज़ का हल नहीं है, आपने देखा इतना एहतजाज हो रहा है, कुछ निकला एहतजाज से? एहतजाज से तो कुछ नहीं निकलेगा, लेकिन ये कि I know जो मुस्लिम है, बीइंग अ मुस्लिम, अगर आपको इस चीज़ की परेशानी है तो उनको भी डेफिनेटली होनी चाहिए और इस लिहाज से उनको।
सर उनको मेरी बात सुने, पाकिस्तान में आपको पता है कितने परसेंट माइनॉरिटी रह गई है?
नहीं, मुझे नहीं पता।
ज़ीरो पॉइंट वन परसेंट माइनॉरिटी रह गई है।
हालांकि पाकिस्तान के हालात तो नहीं, मैं ख़ुद जो है वो एंथोनियन एंथोनियम और एफ सी कॉलेज का पढ़ा हुआ हूँ, तो हमारे पास कोई भी इस किस्म की डिस्क्रिमिनेशन नहीं है। मैं क्रिश्चियंस के साथ जो है पढ़ा हुआ हूँ और मेरे कोलीग्स में जो है वो नॉन मुस्लिम्स हैं, हिंदूज़ हैं, तो हमने हमारा जो पाकिस्तान का जो दिल है वो तो बहुत बड़ा है, हमारे अंदर तो किसी किस्म की डिस्क्रिमिनेशन नहीं है। मे बी उनके कोई और रीज़न्स हो जो उन्होंने छोड़ दी हैं, अदरवाइज़ मेरे नहीं हिसाब से पाकिस्तान में कोई ऐसी सूरत हाल है जिसकी वजह से माइनॉरिटीज़ को पाकिस्तान छोड़ना पड़े।
इंडिया में दो लाख मंदिर हैं और तीन से चा, चार लाख जो हैं वो आ, तीन से चार लाख मस्जिद हैं, ठीक है। क्या कहना चाहेंगे कि अब जो रिसेंट सिचुएशन है, तीन से चार लाख जो हैं वो मस्जिद हैं और मंदिर उनके कम हैं बल्कि मस्जिद ज़्यादा है, क्या कहना चाहेंगे?
बात वही पर है, देखें जी, आ, मस्जिद या मंदिर का होना बेसिकली मेरे हिसाब से मैटर करता है, लेकिन यहाँ पर तो मस्जिदें भी हैं लेकिन मोस्टली मस्जिदें खाली हैं, आपने देखा है इस चीज़ को भी। तो बेसिकली मेरे हिसाब से जो है ना इस चीज़ में इस चीज़ में जो है ना वो आपका जो भी रिप्रेजेंटेटिव है स्पेसिफिक रिलीजन का, चाहे वो जो है वो मुस्लिम है, हिंदू है, क्रिश्चियन है, तो बीइंग एन बीइंग अ मुस्लिम और आ, मेरे ख़्याल से हमारा जो पाकिस्तान में निज़ाम है वहाँ पर किसी किस्म की ऐसी कोई आ, आ, नहीं है डिस्क्रिमिनेशन के पाक के हिंदू का कोई और सिस्टम हो या मुसलमान का कोई और सिस्टम हो, तो ऐसा मेरे ख़्याल से कोई मसला नहीं है। ये काउंट काउंटेबल चीज़ जो है वो कभी मेरे ख़्याल से इस चीज़ पे कभी किसी ने गौर ही नहीं किया होगा। मैं आज पहली दफ़ा ख़ुद आप आपसे चीज़ें सुन रहा हूँ।
तो ये फैक्ट्स हैं, जबकि पाकिस्तान में सिर्फ और सिर्फ 20 मंदिर रह गए हैं और इंडिया में तीन से चार लाख जो है मस्जिदें रह गई हैं और उनके जो मंदिर कम है बल्कि मस्जिदें ज़्यादा हैं। पाकिस्तान में जो है 2000 मंदिर थे जब पाकिस्तान वजूद में आया था और अब पाकिस्तान में वो 2000 मंदिर का कोई वजूद नहीं है बल्कि 20 मंदिर सिर्फ रह गए हैं और उनकी भी हालत ऐसी गैर है कि वो पहचाने ही नहीं जा रहे, उस तरह उन पर डेवलपमेंट नहीं की जा रही, उनको वो सजाया नहीं जा रहा। क्या कहना चाहेंगे आप?
देखिए, मंदिर सजाना, मुसलमान तो मंदिर नहीं सजाएगा डेफिनेटली।
चलिए सर, आप इसको छोड़ें, सजाने की बात तो एक साइड पे कि इतने मंदिर थे, ठीक है, वो किधर चले गए और बीस सिर्फ रह गए।
मैं वही आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ ना, आप आप काइंडली टेक my point. जो मैं कहना चाह रहा हूँ वो ये है कि जो अकलियत है, देखें जी मुसलमान मस्जिद क्यों बनाता है? मुसलमान मस्जिद इसलिए बनाता है क्योंकि जब भी किसी एरिया में कहीं कोई नई कंस्ट्रक्शन हो, बेसिकली जब भी आप किसी हाउसिंग सोसाइटी में जाएँ तो वहाँ पर ये इस चीज़ का ख्याल रखा जाता है कि नमाजियों को कम से कम तकलीफ़ हो और जो है वो करीब से करीब मंदिर की तरफ जाएँ। मेरे ख्याल से अगर पाकिस्तान में कोई मंदिर बनाना चाहे तो पाकिस्तान में कोई नहीं रोकेगा किसी को मंदिर बनाने से। तो, तो जो लोग जो लोग
बने हुए थे जो बने हुए थे वो तो तोड़
नहीं रोकेगा बनाने से। अच्छा, कई यूट्यूबर्स हैं जिन्होंने इस्लामाबाद में जो मंदिर बन रहा था उस पर तोड़ा गया जो मंदिर, उस पर लोगों से राय जानी और 100 में से 100 लोग, मतलब परसेंटेज की बात कर रहा हूं, 100% लोगों ने कहा कि मंदिर नहीं बनना चाहिए और नहीं बनने देंगे।
पाकिस्तान हुकूमत ने मंदिर बनाने की तजवीज़ पेश किया है, तो इसके बारे में आपका क्या ख्याल है?
हम किसी भी तौर किसी भी तौर पे शिरक के अड्डे को इजाज़त नहीं दे सकते, और वो भी अपने टैक्स के पैसों से। आपको पता होना चाहिए कि उधर वो जो भी शख्स जाएगा उसके सामने एक फर्जी खुदा बैठा होगा।
या मंदिर बनना चाहिए या नहीं?
नहीं, मेरे ख्याल से नहीं बनना चाहिए।
ये नहीं होना चाहिए।
इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से ये है कि अपने ख़जाने से आप मंदिर नहीं बनवा सकते।
यहाँ पे ये बिल्कुल शोभा नहीं देता कि हम कोई ये बनाए चीज़ें ऐसी मंदिर वगैरह या गैर मज़हब के लिए कोई ऐसी चीज़।
जो इस्लामाबाद में मंदिर बन रहा है, आपका उसके बारे में क्या कहना है?
देखिए, मैं तो यही कहूँगा कि इस्लामाबाद में जो मंदिर बन रहा है तो ये बनना ही चाहिए, नहीं हमारा इस्लाम तो इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता।
इस मंदिर बना रहा है, ये क्या करना चाह रहा है? इसे हमें तो इसके बिल्कुल बरक है, इसके क्योंकि मुसलमानों में ये इजाज़त नहीं देती ये चीज़ कि ये मंदिर बना रहा है।
इस्लामाबाद में जो मंदिर बन रहा है, आपका उसके बारे में क्या कहना है?
वो नहीं बनना चाहिए।
अब आप बताइए इस पर क्या कहेंगे आप? मैं ये नहीं कहता कि सारा का सारा पाकिस्तानी है, लेकिन ये रैंडम लोगों से पूछा गया था और सब के सब ने जवाब दिया कि मंदिर नहीं बनने देंगे, नहीं बनना चाहिए, नहीं होगा, शिरक है। उसके बाद भी आप ऐसी झूठी बातें कर लीजिए, कैमरे पे हैं तो कुछ और बात कर लीजिए, आप फैक्ट्स नहीं दे पा रहे हैं, आप लॉजिक नहीं दे पा रहे हैं। और 0.1% माइनॉरिटी रह गई है तो किसी दिन वो 0% हो जाएगी, ज्यादा दिन नहीं बचे। और ये इसलिए होगी क्योंकि नस्लकशी करते हैं आप लोग, समझ रहे हैं ना? हिंदुओं को खत्म कर दिया आप लोगों ने वहां से, ये भी फैक्ट है।
उनका मुझे कोई इल्म नहीं कि उन्होंने तोड़े क्यों है। मेरे ख्याल से कोई यहाँ पर कोई
जो कराची में मंदिर था उस पर अटैक किया गया, क्या कहेंगे?
मुझे इस बारे में कोई इल्म नहीं है क्योंकि आउट ऑफ द कॉन्टेक्स्ट आप सवाल कर रही हैं। मैं समझा कोई आप यहाँ कोई शहबाज शरीफ साहब या इमरान खान साहब की बात करेंगे तो इसलिए मैं खड़ा हो गया।
उधर से निकल आए, माइनॉरिटी का हमारे पाकिस्तान में क्या वजूद रह गया?
देखिए, मैं मैं खुद माइनॉरिटीज़ के साथ रहा हुआ हूँ, बहुत अच्छा बिहेवियर रहा है। मैं एंथोनियन हूँ, फॉर्मनाइट हूँ और माइनॉरिटीज़ मेरे बड़े अच्छे अच्छे दोस्त हैं, हम उनके इवेंट्स में जाते हैं, वो हमारे इवेंट्स में आते हैं। कभी भी हमने इकट्ठे खा साथ खाना खाया हुआ है, मतलब कोई ऐसी बात नहीं।
सर, 0.1% माइनॉरिटी जो फैक्ट्स बता रहे हैं, 0.1% माइनॉरिटी रह गई, उस बारे में क्या कहें?
मैं कुछ नहीं कहूँगा। <laughs> उसकी वजह यह है कि आ, मैं मेरा इस बारे में ना कोई एनालिसिस।
इंजीनियर आप पढ़े लिखे हैं, आपको अपनी राय आज़ादी है, हक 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 है आपका कि आप बोल सकें।
जी होने चाहिए, लेकिन यह है कि बीइंग एन इंजीनियर आप मुझसे ये पूछ सकते हैं कि आप टेंपल के डिज़ाइन अच्छे बना सकते हैं कि नहीं, फिर मैं आपको बताऊंगा कि I can make good design of the temples.
sir design की बात नहीं है, ये तो ये तो एक फैक्ट की बात है ना कि एक टेम्पल इस साइड पे आए, टेम्पल तोड़ रहे हैं, डिज़ाइन तो आप एक साइड में करें ना, टेम्पल डिज़ाइन तो बाद में आएगा जब।
मैं इस बारे में कोई comment नहीं कर सकता क्योंकि सीरियसली मैं ऐसी चीज़ के बारे में बात ही नहीं करूँगा, इसके बारे में मुझे कोई इन्फॉर्मेशन ही नहीं है।
तो सर आ, आपको ये सुनने में आ रहा है कि ये Temples तोड़े तोड़े जा रहे हैं, 2000 थे तो जिसमें 20 रह गए हैं, उस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
मैं यही कहूँगा जिनके टेम्पल्स तोड़े जा रहे हैं वो जो है इसके बारे में कोई नोटिस लें और जाके जो आला हुकाम है असम्बलीज़ में देखें जी, हर चीज़ का एक प्रॉपर तरीका है, ठीक है।
सर? हम्म, तो आपको लगता है कि जितनी माइनॉरिटी 0.1% माइनॉरिटी रह गई उन्होंने ये सब नहीं किया होगा अपने हक के लिए?
मेरे ख्याल से नहीं किया होगा, इसलिए शायद हम लिबर्टी मार्केट में खड़े होकर इस चीज़ को डिस्कस कर रहे हैं।
सर
अगर किया होता तो यकीनन ए आर वाई या किसी चैनल के ऊपर हमारा यकीनन इस चीज़ के बारे में जो है वो एनालिसिस हो रहा होता या स्पेशल टॉक शोज होते।
सर जीरो पॉइंट
मैंने तो अपना जितने भी, मैं बहुत सोशल मीडिया यूज़ करता हूँ, मैंने तो जितनी भी सोशल मीडिया की सर्फिंग की है, मैंने तो आज तक ऐसा इशू कभी देखा ही नहीं है।
तो ये है, ये हम लोगों ने अब सब
सर मेरी बात सुने, 20 जो है वो रह गए हैं, आप क्या कहना चाहेंगे कि कहाँ चले गए सारे Temples? जहाँ मुस्लिम मुस्लिम जहाँ मुस्लिम माइनॉरिटी में बहुत होता था, वहाँ गैर मुस्लिम की इबादत जगह थी, वो सारी की सारी गायब हो गई, क्या कहना चाहेंगे?
लोगों ने कब्जा कर लिया मैम, वो उसकी वजह ये है, लोगों यहाँ पे कब्जा माफिया। अगर आपके घर के साथ कोई टेम्पल है, ठीक है, तो वहाँ पे लोगों ने क्या किया, उसके ऊपर कब्जा करने के लिए, टेम्पल क्योंकि सरकारी थे, ठीक हो गया, उसको सरकारी पे कब्जा करने के लिए उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता उसे डिमोलिश करना शुरू किया, आहिस्ता आहिस्ता उसको गिराते गए गिराते गए, आफ्टर ऑल वो गिर गए, क्योंकि ये स्कीम थी कि
हाँ। हम्म। तो सर ये तो गलत बात हुई ना कि हम अपने मज़हब पे बात आए तो हम तो बहुत ज़्यादा ना जज्बाती हो जाते हैं, हम ये कर देंगे तो वो कर देंगे, हम बहुत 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 जज्बाती एक्सट्रीमिस्ट हो जाते हैं, लेकिन जब दूसरों के मज़हब की बात आती है हम उनको तहफ़्फ़ुज़ नहीं देते।
नेवर, हम लोग उनकी बड़ा बहुत इज्जत करते हैं। अभी देखो आप, आप के साथ जो क्रिश्चियन है, आप कभी उन्हें कुछ कहती हो?
सर बात यहाँ पे माइनॉरिटीज़ की हो रही है, मैं आपको
मिनॉरिटी क्रिश्चियंस हैं, हिंदू मिनॉरिटी में, सिख मिनॉरिटी में है, ठीक हो गया। अभी आज तक आपने बताएं कभी किसी सिख को आपने कुछ कहा हो?
मैं आपको बताती हूँ, रिसेंटली पेशावर में, मैं आपको रिसेंटली एग्जांपल दे रही हूँ, कोई पुरानी नहीं जा रही, नाइन्टीज़ में नहीं जा रही, रिसेंटली सिख पेशावर में दो सिख को मारा गया और जो सिख के जो लीडर हैं,
वो रा का, वो रा का काम है, वो इंडियंस का काम है।
अच्छा यानी कि जो होती है वो रॉ की साजिश।
जो रॉ के ऑफ कोर्स देखिए ना, उन्होंने हमें गिराने ही गिराने हैं। देखिए ये पाकिस्तान बना, पाकिस्तान को बनाया गया, अल्लाह ताला ने एक बहुत ही बड़ा ये मोजज़ा इस मुल्क का बनना और अब और अभी स्टैंड करना बहुत मुश्किल काम है।
मुझे एक बात बताएं, स्टैंड करना तो वाकई बहुत मुश्किल काम हो गया। आपने कहा माइनॉरिटीज़ के साथ ये हो रहा है, आपने कहा रो की साजिश है, यहाँ पे माइनॉरिटी के साथ हो रहा है, वो उधर बैठ के रो कैसे करवा सकता है? और सेकंड नंबर पे हम देखते हैं कि ये ये जो श्रीलंका का एक आदमी, उसके साथ क्या हुआ? वो भी माइनॉरिटी है ना,
मैम वो भी देखो, वो भी एक स्कीम थी ना। अब देखो वो बंदा नहीं नहीं नहीं, वो वो उन बेवकूफ़ एम्प्लॉयज़ की साजिश थी जो उसे, जो वहाँ पे यूनियनिस्ट लोग थे ना, उनकी साजिश थी।
वो भी रॉ की साजिश है।
वो एक श्रीलंकन था, काम का बहुत अच्छा था, वर्कर था। वर्कर आदमी को मारने के लिए वहाँ के लोगों ने साजिश की, इस्लाम का नाम लेकर, और उसको बर्बाद कर दिया गया, उसे मार दिया गया। वो तो हम हैं
तो फिर एक्सट्रीमिस्ट तो हम हुए ना, हम
मतलब सबकी गलतियां हैं, आपकी कोई गलती नहीं है, है ना? सब झूठे हैं, सब ने साजिशें की हैं आपके खिलाफ, आप एकदम संत आदमी हो, आपने कुछ किया ही नहीं है। गजब लॉजिक है भाई साहब, वाह, बहुत बढ़िया, शानदार।
हम गलत हुए, इसीलिए तो लोग हमें टेररिस्ट कहते हैं।
गलत है, वहाँ पे हम गलत हैं। टेररिस्ट मैम हमारे, हम मुसलमान हैं ना, मुसलमान को जितने भी गैर मुस्लिम हैं उनको हमेशा दबा के रखेंगे तो वो स्ट्रांग है, अदरवाइज आपके सब दुश्मन हैं। जब कुरान पाक में आता है यहूदो नसारा आपके दोस्त नहीं हो सकते, तो आप जो ठहरा सकती हैं उसको।
तो सर मेरी बात सुने, मेरी बात सुने, बिजनेस में तो इस्लाम के फैक्टर्स, यहाँ पे बिजनेस की बात तो यहाँ पे बात हो रही है इस्लाम, हमारे मज़हब में अगर मज़हब चले ले लेते हैं, मज़हब में किसी मज़हब में ऐसा है कि आप मज़हब के नाम पर किसी को बर्बाद कर दें या उनके Temples को जिस पे वो इबादत गाहें, जिस पे उनको यकीन है, बिलीव है, आप उसको तोड़ दें।
दुनिया की सबसे जीनियस कौम ज्यूज़ है, ज्यूज़ को मानती हैं, ज्यूज़ है ना, ज्यूज़ पूरी दुनिया के मुसलमानों को तबाह करने के दर पे हैं।
हम्म, ऐसे है।
ठीक हो
तो इस तरह तो हम कहते हैं हर बंदा हम मुसलमानों के ख़िलाफ़ है।
खिलाफ है, बिल्कुल है। देखो मेरी बात सुनो, आपके लिए अल्लाह ताला ने बहुत सारी ऑप्शंस बनाई हैं। मुसलमान हो, आपने जन्नत में जाना है, अल्लाह ताला ने बनाया। अभी देखो ज्यूज़ को बहुत नॉलेज है, ज्यूज़ को ये भी पता है कि हमने कैसे मुसलमानों से लड़ना है, कैसे इन्हें तबाह करना है। अभी ये जितनी गेम की चार
तो सर यहाँ पे क्रिश्चियंस जो हैं उनके साथ क्या हो रहा है? वो अगर मज़े से, मेरी बात सुने सर, अगर मज़े से हैं, मैंने एक क्रिश्चियन लड़की का इंटरव्यू किया था, वो जो है उसके जो मैं पॉइंट ऑफ व्यू जाने, चलें आप इसको छोड़ें, आप फैक्ट्स पे बात कर लेते।
बड़े मज़े से हैं, बड़े मज़े से
जब से पाकिस्तान क़याम में आया 1947 के बाद अब से ज़ीरो नहीं ज़ीरो पॉइंट वन परसेंट जो है माइनॉरिटीज़ रह गई हैं, क्या कहना चाहेंगे?
बैठ के ना गप लगा रहे हैं। अच्छा वो मैम अभी उनकी मिनॉरिटीज़ की तो उनकी अपनी चॉइसेस हैं उनके।
नहीं सर, ज़ीरो परसेंट कहाँ चली गई वो सारी
चॉइसेस हैं, मैं आपको बताता हूं, अभी ज्यादा पुराना वाकया नहीं हुआ है जब मुसलमान घुस गए चर्च में और वहां के लोगों को धमकाया, वहां पे नारे लग रहे थे और बोले कि तुम लोग इस्लाम कबूल करो। भूल गए वो वाकया? ये हो रहा है वहां पे। और आप और बताता हूं मैं आपको, अभी दानिश कनेरिया, आप कहोगे कि पॉलिटिकल स्टंट है, पॉलिटिकल स्टंट है। शाहिद अफरीदी ने उससे कहा कि भाई हिंदू धर्म छोड़ो, मुसलमान अपनाओ, तो दानिश कनेरिया का दर्द तो किसी ने नहीं देखा।
और बातें करा लो बड़ी बड़ी आप कि जी सारी साजिश है आपके खिलाफ, सारी दुनिया मुसलमानों के खिलाफ साजिश रच रही है। आप बताओ, दुनिया के दूसरे सबसे बड़े धर्म के हो आप, सत्तावन अट्ठावन मुल्क हैं इस्लामिक, उसके बाद भी आप ये कह रहे हो। शर्म आती है आप जैसे लोगों पर, इंसानियत के दुश्मन हो आप लोग।
माइनॉरिटी 0.1 परसेंट रह गई,
देखिए मेरी बात सुने, उनको बहुत सारे लोग मूव कर गए हुए हैं,
मूव कर गए। और जो सिंध में हिंदू माइनॉरिटी के साथ हो रहा है, क्या कहना चाहेंगे सर?
वो बड़े मज़े से रह रहे हैं वहाँ पे, बड़ी
अगर मज़े से रह रहे हैं, जो रिपोर्ट्स आती हैं कि उनको कन्वर्ट करने पे फोर्स फोर्स किया जाता है, मतलब एक लड़का था उसको मार, एक लड़की थी उसको मार दिया गया, हिंदू लड़की थी, और सिर्फ इसलिए मारा गया कि वो कन्वर्ट नहीं कर रही थी।
नहीं। ये आपका गुड नेम क्या है?
सर ये खबर थी रिसेंट रिबाहा।
अरे वाह, ये बात देखें, हम दोनों इधर खड़े हुए हैं। हम लोग देखो मीडिया इतनी बकवास करता है, हम मीडिया के ऊपर बिलीव नहीं करते। मैं एक्सेप्ट मैं स्पेशली नहीं करता बिलीव, क्योंकि वो जो एक फेक न्यूज़ को कहाँ से कहाँ बना देते हैं। देखो अगर हम दोनों वहाँ पे होते, हम लोग वहाँ पे उन लोगों से मिलते, देन मैं डिसीजन ले सकता था।
सर यहाँ हमारे जो
अच्छा, तो बाबरी मस्जिद पे आके देखा आपने, पाकिस्तान में बैठकर ज्ञान दे रहे हो, पाकिस्तान के ही दूसरे शहर की बात चल रही है, तब आप कह रहे हैं कि हम वहां पे हैं नहीं, वहां पे जाएंगे तो बात करेंगे, तब समझ में आता है कि असली क्या है। और आप पाकिस्तान में बैठ के कह रहे हो कि जी वहां पे सब झूठ है, बाबरी मस्जिद के नीचे कोई मंदिर नहीं था, बकवास है, केस आप जीते हो, तो बकवास तो आप कर रहे हो, है कि नहीं? बकवास तो आप कर रहे हो। सेम लॉजिक दो अलग अलग जगहों पे अपने अपने फायदे के हिसाब से आपने यूज कर लिए, अपनी बातों में फंस गए आप। <laughs> ये है आप लोगों का लेवल।
सोशल मीडिया ने उसने भी कवर किया। अब मैं आपको एक और एग्जांपल्स काफ़ी देती हूँ। जो ईगर मुस्लिम्स के साथ हो रहा है उस पर हम जुबान आवाज़ नहीं उठाते, क्योंकि नहीं उठाते नहीं उठाते सर। आप बात करें फिर पूरी एक्सट्रीमिस्ट होके बात करें ना।
नहीं उठाते,
हम वही अगर हमारे हिंदुस्तान, हमारा पड़ोसी मुल्क हिंदुस्तान, ठीक है, उधर से कुछ हो जाए तो हम फौरी तौर पे उनको जो है ना बुरा भला कहने लग जाते हैं। अब नूरपुर शर्मा का जो वाक़या हुआ, हम फौरी तौर पे उनको बुरा भला कहने लग गए, फैक्ट्स पे नहीं गए, ठीक है, बातें नहीं देखी। अगर यही अगर चाइना करता तो हम कुछ भी ना कहते, क्योंकि हमारी जेबों में पैसे जा रहे हैं, कोई हमारे जेबों में पैसे जा रहे हैं, तब हमें मज़हब भी कुछ नज़र नहीं आएगा। 0.1 परसेंट माइनॉरिटी रह गई है तब भी कुछ नज़र नहीं आएगा।
बिल्कुल सही किया।
हम दूसरों के मज़हब पे बात आए तो हम एक्सट्रीमिस्ट, हमारे मज़हब पे बात आए तो हम जो हैं वो जल्लाद। ये क्या कहना, इसमें क्या फ़र्क फील कर रहे हैं?
मैं, मैं इस पर ऐसा कोई डिबेट नहीं कर सकता। उसकी वजह ये है कि हम नेशन वाइज कुछ भी नहीं है, हम लोग हमारा मौक़िफ़ ही कुछ नहीं, हमारी आईडी नहीं है ना, हम लोग ऐसे ही हैं ढोल बजाने वाले लोग, और कोई बात नहीं है।
सर हमारी आइडेंटिटी नहीं है ना हमारी,
जो भी बड़ा डडा,
ना मुगल बन सके, ना अरब, ना अरबी बन सके, ना तुर्क बन सके।
हाँ बढ़ के जिस जो भी बंदा डाडा आएगा हम उसे सलाम करेंगे, हम उसके सामने बिछ जाएंगे। हम लोग कुछ है, वो बादशाह वाली मिसाल है ना कि यार लितरा ले बताओ, हम वो कौम है यहाँ पे लितरों वाले बताएं, बाकी किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है।
प्रॉब्लम तो सच वाकई किसी को नहीं होती, लेकिन जिसका जाता है ना उसको प्रॉब्लम होती है।
तीन सौ रुपया लीटर पेट्रोल। हाँ हाँ जी, बस बाकी हम
जिसका जाता है ना, जिसके Temples टूटे, जिसके जिसको हक नहीं हासिल, उनका जाता है।
हाँ
किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मेरी आम शहरी को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर यहाँ पे माइनॉरिटी आ जाए, एग्जाम्पल दे रही हूँ, अगर आप डिफरेंट माइनॉरिटी से रहते हैं, आपको यहाँ पे सहूलियात ना मिल रही होती तो आप यहाँ पर सर्वाइव कर पाते, बताएं मुझे।
नेवर, मैं यहाँ से मूव कर जाता।
एग्जैक्टली। तो क्या हुआ, 0.1% रह गए।
वो मूव कर जी, वो मूव कर गए।
फिर पाकिस्तान ने, पाकिस्तान की क्या पहचान आई इंटरनेशनल लेवल पर, पाकिस्तान को क्या कहा जाता है?
वो देख लो अभी आपके सामने सारे लगे हुए हैं, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ लगे हुए हैं, मगर पाकिस्तान सर्वाइव कर रहा है, पाकिस्तान सर्वाइव कर करेगा।
हम्म पाकिस्तान तो सरवाइव कर रहा है, लेकिन किस तरह सरवाइव कर रहा है वो भी तो देखें, टर्म्स एंड कंडीशंस।
वो देख लो आईएमएफ क्या करवा रहा है, आईएमएफ आप सबसे कह रहे हैं तीन सौ रुपया लीटर पेट्रोल, बोझ आपके ऊपर आ रहा है।
हाँ, बोझ किस पे आ रहा है, क्योंकि और वजह कौन बन रहा है?
मजा हमारे लीडर्स मान रहे हैं, अच्छा वो हम लोग फेस कर रहे हैं हम लोग, तो ये हमें
हमारी एक्सट्रीमिस्ट सोच बन रही है। एग्जैक्टली सर। तो सर ये इसका इस सारे का आप क्या कहना चाहेंगे, क्या मैसेज देना चाहेंगे? ना हमारी आइडेंटिटी है, ना हम माइनॉरिटी को तहफ़्फ़ुज़ दे सके। किस चीज़ पे पाकिस्तान का क़याम आया था कि पाकिस्तान एक आज़ाद कौम है, हमारे बड़ों ने ये ख्वाब दिखाया, किधर गई वो आज़ादी?
कुछ भी नहीं, गुलाम है हम पहले नाइनटीन फोर्टी सेवन से गुलाम है और गुलाम ही रहेंगे।
गुलामी है सर। तो हम तो फिर ना तो उससे अच्छा फिर हम हिंदुस्तान के साथ रहते हैं, एटलीस्ट हमारी पहचान तो होती।
नहीं नहीं, हिंदुस्तान में आप मुसलमान
सर आज भी हमारी जो पहचान है वो हिंदुस्तान, हमारे वाजदाद जो है वो भी हिंदुस्तानी है,
हाँ, मगर देख लो हम लोग फिर भी अच्छी ज़िंदगी, हम हिंदुओं जहाँ पे मुसलमानों के साथ बुरे हालात हैं जितने आपके इंडिया में आप सोच भी नहीं सकते,
फिर भी हमारी आइडेंटिटी नहीं है। सर अगर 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 मैं एग्जांपल दे रही हूँ माइनॉरिटी की, अगर इंडिया में बात करें, जिस तरह यहाँ पे 0.1% माइनॉरिटी रह गई है, वहाँ पे पाकिस्तान की पूरी आबादी लगा लेना, मुसलमानों की आबादी उससे भी ज़्यादा है।
इससे ज़्यादा है, ज़्यादा, मगर बड़ी बुरी हालत है उनकी।
अगर माइनॉरिटी सर अगर उनकी बहुत बुरी हालत होती, मैंने रिसेंटली एक आम शहरी का इंटरव्यू किया वहाँ पे, उनसे मैंने मतलब मैंने मेरे मतलब मतलब इंटरव्यू किया ना, तो मैंने जब उनके जज्बात जाने और मुझे ये एहसास हुआ कि वहाँ पे वो बैंकर थी, ठीक है, और मुझे ये एहसास हुआ कि वाकई मुसलमानों को वहाँ पर राइट्स दिए जा रहे हैं। अगर राइट्स ना दिए जाते तो वो बेचारे कहीं ना कहीं जॉब, कहीं और जॉब कर रहे होते।
किसी गवर्नमेंट जॉब में मुसलमान नहीं है, आप देखिए तो सही ना, जाके पढ़े आप, मुसलमानों का वहाँ पे कोई नहीं।
सर सर मैंने पढ़ा है, मैं फैक्ट्स पे बात कर रही हूँ
अभी नेट देखें कितने मुसलमान अच्छी जॉब्स पे हैं, कितने मुसलमान ब्यूरोक्रेसी में कितने हैं, कितने वज़ीर हैं, कितने, देखो मेरी बात सुनो,
सर, मुसलमान अच्छी जॉब्स पे हैं सर, आप देखें वहाँ पे या, या, सर प्रेसिडेंट जो है वहाँ पे मुसलमान भी हैं।
वो मुसल कोई ऐसी बात नहीं है, आप सिर्फ फैक्ट पे नहीं जा रही जो आप नहीं नहीं
सर मैं फैक्ट्स पे बात कर रही हूँ। आप मुझे बताएं पाकिस्तान में कितने प्राइम मिनिस्टर जो है वो दूसरी माइनॉरिटी से ताल्लुक़ रखते हैं?
वो हमारा ला ही नहीं बनता ना, हमारा ला ही नहीं है।
तो सर फिर आप डिफरेंस खुद ही फील कर लें।
हाँ हम लोग, हमारा ला ही नहीं है ना, हमारा ला है, हमारे ला में वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ नहीं बन सकता कोई गैर मुस्लिम प्राइम।
सही है। तो सर डिफरेंस आपके सामने, मैं आप कुछ कह नहीं रही, आपने खुद ही बोल दिया।
हाँ हाँ जी, हमारा डिफरेंस है, हम मुसलमान हैं, मुसलमान ही आएगा।
और एक्सट्रीमिस्ट है
एक्सट्रीमिस्ट तो हम लोग पैदाइशी एक्सट्रीमिस्ट हैं।
बिल्कुल सर। आ, मुझे ये बताएं कि इंडिया जो है आज की डेट में ज़्यादा अच्छे से परफॉर्म कर पा रहा है मंदिर और मस्जिद को, मतलब वो ये एक्सट्रीमिस्ट होके नहीं कर रहे काम, बल्कि पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा एक्सट्रीमिस्ट हो जाते हैं और मंदिर इतने तोड़ दिए कि इतने मुझे बैड फीलिंग्स आती हैं कि जब ये उनके मंदिर तोड़ते हैं, अटैक करते हैं तो मुझे बहुत बुरा लगता है। और ज़ीरो पॉइंट वन परसेंट माइनॉरिटी रह गई है। इस पूरे सिनेरियो में आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, मैं सिर्फ यही कहूँगा, चाहे वो जो है वो इंडिया में मस्जिदों को तोड़ा जाए और मुसलमानों को तंग किया जाए, चाहे पाकिस्तान में किसी भी माइनॉरिटी को, चाहे क्रिश्चियंस हैं, हिंदू हैं, कोई भी हैं, उनको तंग किया जाए, वो बिल्कुल गलत है और वो नाजायज़ है, ऐसा नहीं होना चाहिए। और दोनों तरफ से ऐसे प्रॉब्लम्स हैं, नहीं होने चाहिए। और बात पाकिस्तान और इंडिया की नहीं होनी चाहिए, बात ये होनी चाहिए कि भाई ये चीज़ गलत है तो ये हर जगह गलत है, कहीं भी, ना पाकिस्तान में होना चाहिए ना इंडिया में होना चाहिए। बाकी इंडिया जो है वो आईटी सेक्टर में बहुत आगे है, तरक्की की है, लेकिन अभी भी मेरे ख्याल में इश्यूज़ हैं ह्यूमन राइट्स को लेकर, वहाँ भी इश्यूज़ हैं, यहाँ भी हैं।
सर अगर ह्यूमन राइट्स में इशू होते वहाँ पर तो फिर हम जो डेवलपमेंट देख रहे हैं वो डेवलपमेंट तो नहीं कर पाते, वो भी बहुत ज़्यादा एक्सट्रीमिस्ट हो जाते, वो भी मन, जो मस्जिदें हैं वो भी तोड़ते, जिस तरह यहाँ पे मंदिर तोड़े जा रहे हैं।
वहाँ भी मस्जिदें तोड़ी गई ना, की गई, बाबरी मस्जिद हुई और बहुत
कौन सी तोड़ी? सर अगर बाबरी मस्जिद की बात करें, वो लोग ये कहते हैं कि इनकी जो राइट्स हैं वो वो राइट्स जो हैं, प्रॉपर्टी जो है, पहले वहाँ पर मंदिर होता था उनको तोड़ के मस्जिद बनाई गई थी, और जो राइट्स हैं और जो केस चला वहाँ पर वो इन, उनके हक में था। क्या कहना चाहेंगे?
बस इस इस बारे में मैं कुछ नहीं कहना चाहूँगा, ये एक सेंसिटिव इशू है। और बाकी ये है कि किसी की जगह को, जहाँ इबादत गाह को, क्योंकि हर बंदा अटैच होता है अपनी उस जगह से, उसको नहीं छेड़ना चाहिए और ऐसा नहीं करना चाहिए, ये गलत है बहरहाल, और इस पर कंट्रोल करना चाहिए। और मेरे ख्याल में हमें पाकिस्तानियों को हमें अपने ऊपर फोकस करना चाहिए, अपने बारे में सोचना चाहिए कि हम लोग अभी क्यों इतना पीछे हैं, मतलब आईटी में भी पीछे हैं हम, अब हमारी जो मईशत है वो अभी गिर रही है, डिफ़ॉल्ट की तरफ हम लोग जा रहे हैं।
अकॉर्डिंग टू
मैं तो आज फर्स्ट टाइम आप आपसे सुन रहा हूँ और मुझे जो आप फैक्ट्स एंड फिगर्स बता रहे हैं वो काफ़ी अलार्मिंग भी हैं और वो काफ़ी ज़्यादा दुखी भी हैं, क्योंकि बीइंग हमारे जो इस्लाम है उसमें तो ह्यूमैनिटी है, ह्यूमैनिटी के बाद फिर कोई दीन मज़हब फिर
कोई भी मज़हब ले लें, सबसे पहले ह्यूमैनिटी सबसे पहले आ जाती है, इंसानियत सबसे पहले, बाद में मज़हब है।
जी जी जी, लेकिन जो जो इस्लाम में ह्यूमैनिटी का सिस्टम बताया गया, मेरे ख्याल से ऐसा बेहतरीन सिस्टम जो है वो ह्यूमैनिटी का शायद बाकी मज़ाहिब में शायद मैंने स्टडी नहीं किया,
तो सर ये मुसलमान, ये इस्लामिक कंट्री है ना, तो यहाँ पे फिर मंदिरों के साथ क्या हो रहा है?
मुझे इस बारे में कोई आइडिया नहीं है, सीरियसली मुझे कोई आइडिया नहीं, मुझे आज आपसे पता, मैं अब जाऊंगा तो जाके इस, इस
तो सर आपने कहा आपने कहा जैसे एक एग्जांपल आपने कहा कि मैं एफसी कॉलेज में पढ़ा, मैं माइनॉरिटी के साथ रहा, इस साइड पे हैं। अगर माइनॉरिटी के साथ आप रहे हैं सर, तो आप ये बताएं कि माइनॉरिटी, आपने कहा कि बहुत सेव है पाकिस्तान में, जो सिंध में हिंदू कम्युनिटी के साथ हो रहा है, उसके अलावा श्रीलंका का जो बंदा उनको जलाया गया, इस बारे में भी नहीं कुछ कहना चाहेंगे?
मुझे इस बारे में कोई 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 फैक्ट नहीं, हम काम में इतने बिजी होते हैं कि हमें इन चीज़ों के बारे में पता नहीं। मैं तो
सर आपको सब पता है लेकिन बोलना नहीं चाहते आप।
देखें, बोलूँगा मैं इसलिए नहीं, उसकी वजह यह है कि मुझे एक चीज़ के बारे में नॉलेज ही नहीं है। हाँ, आपने मुझे इस तरह फैक्ट्स एंड फिगर मोबाइल से देख के बता दी हैं, मैं भी शायद इस तरह कोई होमवर्क करके आ चलें, मैंने नहीं की हुई ना रिसर्च मैम, मैंने रिसर्च की हुई होती तो मैं डेफिनेटली आपको जो है वो कोई ना कोई इसका आंसर देता।
सर मैं पूरी रिसर्च करके आई हूँ। सर आपने कहा, मेरी बात सुने,
आप मुझसे कोई और सवाल करें, कोई पॉलिटिकल सवाल करें, कोई स्पोर्ट्स करें, कोई स्पोर्ट्स के बारे
ये पॉलिटिकली सवाल है, ये ये हमारे लिए सबसे अहम सवाल है जो कोई नहीं उठाता, मैंने उठाया।
अच्छी बात है, आप उठाएं, मे बी आपको कोई आपका कंसर्न बंदा मिल जाए जो आपके साथ इस बारे में डील भी करे, आपको जो है इस बारे में फैक्ट्स एंड फिगर्स भी बताए और आपको कोई वे आउट भी बताए।
हम्म
मुझे तो इस बारे में कुछ पता नहीं, तो मैं आपको कोई वे आउट बता नहीं सकता।
ऐसे ही यहाँ पे आए। तो सर जब इस्लाम का नाम आता है तो हम बहुत ज़्यादा एक्सट्रीमिस्ट हो जाते हैं, लेकिन यहाँ पे एक्सट्रीमिस्ट नहीं होते।
नहीं, कोई एक्सट्रीमिस्ट नहीं होता। नहीं, कोई एक्सट्रीमिस्ट नहीं होता। इस्लाम में एक्सट्रीमिज्म है ही नहीं। हम इस्लाम में एक्सट्रीमिज्म है ही नहीं, एक्सट्रीमिस्ट होते ही नहीं।
तो यहाँ पे जो मौलवी और जो जो मतलब धरने वगैरह देने लग जाते हैं, एक्सट्रीमिस्ट
पॉलिटिकल है, पॉलिटिकल है उसका इस्लाम नहीं, पॉलिटिकल भी है, लेकिन यह है कि कॉज होती है, हर चीज़, हर एहतजाज की कोई ना कोई कॉज होती है।
सिर्फ पॉलिटिकल है।
मैं घर बैठे तो नहीं एकदम बाहर निकल जाऊंगा ना कि मैंने एहतजाज करना है, डेफिनेटली कोई कॉज होगी। जो भी चीज़ किसी भी के भी जज्बाती जो है इकदार को या किसी भी जो है वो रिलीजियस फैक्टर को हर्ट करती है, तो जिसको भी हर्ट करती है वो निकलेगा, वो निकले, उसका अपना राइट है। पाकिस्तान है, डेमोक्रेटिक मुल्क है और हर एक को अपना राइट है, जिस तरह भी निकले। तो हम किसी को सही या किसी को गलत नहीं कहेंगे।
सर आपको पता है, आपको लगता है पाकिस्तान में डेमोक्रेसी रह गई है?
आपको मुझसे ज़्यादा बेहतर पता होगा इसका।
सर ये आप बताएं ना, being a engineer, being a Pakistani, being a Muslim, being a Muslim बताएं, ये बताएं आप बड़ा बीइंग ए मुस्लिम कर रहा था, आप ये बताएं बीइंग अ पाकिस्तानी आपको लग रहा है पाकिस्तान में डेमोक्रेसी है?
हाँ, डेमोक्रेसी मेरे हिसाब से एज़ फार एज़ हमारा जो अपना हल्का है बाबा, इसमें डेमोक्रेसी तो है। और डेमोक्रेसी तो आपको पता है for the people by the people होती है। डेमोक्रेसी तो है।
सर अगर आज़ादी राय है, हक है, तो फिर आप बोल क्यों नहीं रहे हैं?
हम मेरा क्योंकि इस बारे में कोई नॉलेज नहीं है सीरियसली।
सर आप इंजीनियर हो गए, आपके पास इतना नॉलेज नहीं है।
नहीं, मैं जो है सीरियसली या तो मैं कोई पंडित होता या मैं इंडिया से आया होता या मुझे किस बारे में रिसर्च नॉलेज होता तो मैं डेफिनेटली आपको बताता।
मुस्लिम तो है ना, अपने मस्जिद और मंदिरों का तो पता ही है आपको।
तो हाँ पता, शायद मैं तो मस्जिद भी गए हुए काफ़ी अरसा ही हो गया मुझे। <laughs>
जी तो व्यूवर्स, आपने पाकिस्तानी अवाम की राय तो जानी। उम्मीद करती हूँ आज का प्रोग्राम आपको बेहद पसंद आया होगा। इस तरह के मज़ीद वीडियोस देखने के लिए देखते रहिए मेरा YouTube channel. Thank you so much.
तो दोस्तों वीडियो ख़त्म हो गया और मुझे बड़ी हैरानी हुई लोगों के विचार देख के, उनके जवाब सुन के। जो जानते हैं वो बोल नहीं रहे हैं, उनको पता है कि हाँ मेरी गलती है, हमारी गलती है, आ, लेकिन बोलना नहीं चाहते। तो देखिए, सबसे बड़ी बात है कि अगर आप अपनी गलती नहीं मानोगे, आप कभी सोचिए कि उन्नीस सौ सैंतालीस से लेके अब तक पिचहत्तर साल हो गए, आपके देश की क्या हालत हुई है। जिन्ना ने सोच के जो देश बनाया उस देश की क्या हालत हो चुकी है, और इसलिए हुई है क्योंकि आप लोगों ने जुल्म किए हैं, आप लोगों ने वहां की माइनॉरिटीज पे जुल्म किए हैं।
हमने अगर जुल्म किया होता तो हम डेवलप नहीं कर रहे होते। हमारे देश के डेवलपमेंट में सबका बराबर का हिस्सा है, सब बराबर के भागीदार हैं। आपने बात की, आप ये बात कर रहे थे अजीम प्रेम जी हमारे देश के सबसे बड़े, बहुत बड़े बिजनेसमैन में से एक, वो मुसलमान हैं। आप देखिए हमारे देश के मुसलमान बेटियां बेटे क्या बड़े बड़े खेलों में, स्पोर्ट्स में अपने देश का नाम रोशन कर रहे हैं, तिरंगा लेके चल रहे हैं। बड़े से बड़े कारोबारी मुसलमान हैं, बड़े से बड़े पदों पर मुसलमान बैठ चुके हैं, प्रेसिडेंट रह चुके हैं, इलेक्शन कमिश्नर रह चुके हैं, सीएम रह चुके हैं, एजुकेशन मिनिस्टर रह चुके हैं। आप अपने यहां एक बता दीजिए जो ऐसा हो। हमारे यहां सेना में लेफ्टिनेंट जनरल रैंक तक मुसलमान पहुंचे हैं। हमारे यहां माइनॉरिटीज के आर्मी चीफ रह चुके हैं, एयरफोर्स चीफ रह चुके हैं, नेवी चीफ रह चुके हैं, बड़े से बड़े पदों पर बैठ चुके हैं। तो कंपेयर ही मत कीजिए। और अगर आप ऐसे ही नहीं मानेंगे तो ऐसे ही आपके देश की, आपके कौम की, आपके मजहब की बदनामी होती रहेगी। आप इस बात को समझिए। आपकी जो हालत हो रही है, दुर्गति हो रही है, आप लोगों की इसी सोच, इसी नीयत की वजह से हो रही है कि हम ही हैं, हमारे आगे कोई नहीं है। तो ये चीज आपको डुबो देगी, आपको ये चीज तबाह कर देगी, आपको ये चीज बर्बाद कर देगी। वक्त के साथ चलिए, वरना बाकी तो जो हो रहा है वो दुनिया देख ही रही है। तो जल्दी हाजिर होता हूं एक और, और हाँ, चलने से पहले मैं आपको बता दूं, बाबरी मस्जिद का बड़ा जिक्र हुआ। इस्लामाबाद में तो आप मंदिर बनने नहीं दे रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के बाद, और अयोध्या में पांच एकड़ जमीन में भव्य मस्जिद बनाई जा रही है। आपको आइडिया है? आइडिया है आपको? ये है हमारा हिंदुस्तान। और वहां पे जो मस्जिद बन रही है वो दुनिया में अपनी तरह की इकलौती मस्जिद होगी। पांच एकड़ जमीन वहां पे दी गई है। तो ऐसा मत कहिए, हम सबको बराबर मानते हैं। जो डिस्प्यूट है वो कोर्ट से सुलझाया हमने, जो डिस्प्यूट है वो प्रॉपर चैनल से सुलझेगा। आप देखते रहिए। तो जल्दी हाजिर होता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।